नमस्कर आप सभी का हर्दिक स्वागत है तोस्तों योतिश और वास्तु के नुसार हमारे जीवन को सुगंद और सुंतरता प्रभावित करती हैं सुगंद जहां हमारे दिमाग को शांत करती हैं वह यह हमारे भागे को बदलने की याग हैं कि किस्मत को चमकानी की चमता भी रखती हैं सुगंद से यह आपकी जिवन में संताब मिट जाएंगे तो निश्चित ही आपकी किस्मत के ताले खुद बखुद खुल जाएंगे पारिजात की यादबत फोल सिर्फ रात में ही खिलते हैं और सुबह होते होते बेश सब मुरज्जा जाते हैं यह माना जाता है कि पारिजात के विरक्ष को छुने मात्र से ही व्यक्ति की ठकान मिड़ जाती है इन फूलों को खास दोर पर लक्षमी पूजन के लिए इस्तेमा जो अपने पीड़ से टूट और नेचे घर जाते हैं या फूल जिसके घर अंगन में खिलते हैं रात रांवी इसनी के मधत मस्त खुश्बु भी हैं इसके छोटे पूल कुछे में आते हैं तथा रात में δते हैं और सवे रहा आते हैं हर बार 7-10 दिन तक अपनी विखेरगर बहुती शांती माई और खुश्पुदार वातावरण दिर्मत कर देते हैं जिसके भी नाक में इसके सुगंद जाती है वह वहीं ठहर जाता है इसके सुगंद सुंगते रहने से जिवन के सारे संताप मिठ जाते हैं रातरानी और चमेली के फूलों का इत्र भी ब भी लर जैसा साथी हरा और सफेद होता है तिसरा है जुहिके फूल जुहि की जारी अपने सुगंद वाले फूलों के कारण बागी चों में लगाए जाती है जुही के फूल छूटे तथा सफ़ेद रंके होते हैं और चमेली से मिलते जुलते हैं फूल वर्षा रितू में खेलते हैं इसके सुगंद से मन और मस्तिशके के सारे तनाव हड़ जाते हैं और यहाँ वातवरण को शुद्ध बना देता है चोथा है रजनी गंधा रजनी गंधा का पौधा पूरे भारत में पाया जाता है मैदानी छेत्रों में अप्रेल से सितंबर तथा पाहडी छेत्रों में जून से सितंबर माह में फूल निकलते हैं रजनी गंधा के तीन किसमें होती हैं रजनी गंधा के फूल को प्योग माला और गुल दस्ते बनाने में किया जाता है इसके लंबी डंडियों को सजावट की रोगत भी प्रयोग किया जाता है इसका सुगंधि तेल और इत्र भी बनता है इसके कई औशड़ ये गुण भी है पाँचवा है केवडा यो तो यह एक बहतरिन खुशबू का फूल है तथा इसके इत्र की तासिर गर्मी में तन को शितलता प्रदान करती है केवडे के पानी से स्नान करने से शरीर की जलन मों पसिने की दुरगंद से भी छुटकारा मिलता है गर्मीयों में नित्य केवडा योक्त पानी से स्नान करने से शरीर में शितलता बरी रहती है केवडा का उप्योग इत्र पानमसाला, गुलतस्ते, लोशन, दंबाखु, केश्टील, अगरबत्ती, साबूर में सुगंद के रूप में किया जाता है केवडा तेल का उप्योग आउशिती के रूप में सरदर्द और गठिया वात में किया जाता है छटा है मधुमालती लाल गुलाबी सफेद रंके गुच्छों में खिलने वाली मधुमालती के फूल बहुत ही सुन्दर दिखाई देते हैं इसकी महग से आसपास का वातावरण महगता रहता है लगभग पूरे साल इस पर फूल लगते रहते हैं यहाँ बालकनी, गेट पोश्ट, पार, छट, खंबे, दिवार को कवर करने के लिए बहतरिन लता है यह फूल रंग बदलते हैं पहले दिन सुर्योदे के समय जब इसके फूल खेलते हैं तो यह सफेद रंग के होते हैं दुसरे दिन वही फूल गुलावी रंग में बदल जाते हैं और तिसरे दिन गार हे लाल रंग में इसमें सफेद रंग के छोटे फल भी लगते हैं जो बाद में भूरे रंकी हो जाते हैं बधुमालती के फेड के लगभग हर भाग का अईरवेदिक उप्षार में प्रयोग होता है साथवा है ब्रम्म कमल एक तो होता है सादा कमल दूसरा होता है निल कमल और तिसरा होता है ब्रम्म कमल यह बहुत ही कम पाया जाता है लेकिन जिसके भी यहां यह होता है समझो सुख समर्द्धी और शान्ती बनी रहती है वैद्धी कहते हैं किसकी पंखुडियों से अमरित की बुंदे टबकती हैं इससे कैंसर सहील कही खतरनाक बिमारियों का इलाज होता है ऐसा कहा जाता है कि अगर इसे खिलते समय देख कर कोई काम ना की जाए तो वो अतिशिक रही बूर्ण हो जाती है यह फोले रात में खिलता है और सुबह मुर्चा जाता है मुझे उमीद है आज का इस वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें चैनल पर अगर आप नए है तो मारे इस चैनल को सब्स्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले इस वीडियो बसता ही अगली वीडियो मैं आपसे फिर मिलूँगा तब रक लिए स्वास्त रहें खुश रहें धन्यमाद